तो क्या दोस्तों Snapchat से आप भी फोटो खींचते खींचते परेशान हो गए हैं, बट उसे गैलरी में आप लाना चाह रहे हैं, गैलरी में आ नहीं रहा, सेव नहीं हो रहा, बिल्कुल आप परेशान हैं। तो इस वीडियो को पूरा देखिए, मैं अच्छे से बताऊंगा कि किस तरीके से इंस्टाग्राम से, सॉरी यहाँ पे Snapchat से खींची गई फ़ोटो को हम गैलरी में सेव करते हैं। बिल्कुल छोटी सी सेटिंग है जिसे कर लेंगे तो आपका कार्य हो जाएगा। तो बिना किसी देर के हम इस वीडियो को करेंगे शुरू। तो हेलो एंड welcome दोस्तों, आप देख रहे हैं Androidjunction यूट्यूब चैनल और मेरा नाम है रूपेश। दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो और सीख लेते हैं ना दोस्तों कि Snapchat से खींचे हुए फोटो को हम गैलरी में कैसे लाएं या कैसे सेव करें। तो चलिए इस वीडियो को कर लेते हैं शुरू। दोस्तों यहाँ पे आपका भी यदि Snapchat वाला photo gallery में नहीं आ रहा है तो एक छोटी सी सेटिंग है, आप कर लीजिए, गैलरी में आएगा। सबसे पहले लाइव प्रूफ के साथ आपको मैं दिखाना चाहूँगा। तो सबसे पहले मैं snapchat ऐप को ओपन करूँगा, ठीक है, और आपको वही सेटिंग करनी होगी जो मैं बताने जा रहा हूँ। तो लाइव मैं दिखाऊँगा अभी। देखिए कोने पे आपकी प्रोफाइल है ना, तो कोने पे अपने प्रोफाइल पे क्लिक कर लीजिए। प्रोफाइल पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए इस इस साइड एक सेटिंग का आइकन आएगा कोने पर, तो इस सेटिंग पे दोबारा से करिए। इसी में बिल्कुल नीचे आ जाइए तो एक ऑप्शन यहाँ पे देखिएगा मेमोरीज का, तो मेमोरीज के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। मेमोरीज के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद एक ऑप्शन होगा सेव बटन का, तो सेव बटन पे क्लिक करिए। अब यहाँ पे आपका केवल मेमोरीज एक्टिवेट होगा, लेकिन आपको दूसरे वाले पे क्लिक करना है, मेमोरी एंड कैमरा रोल पे, ठीक ना। दूसरे वाले ऑप्शन पे क्लिक करके बैक आ जाइए। बैक आने के बाद अब यहाँ पे फोटो आप क्लिक करिए, ठीक है। आपको मैं लाइव दिखा रहा हूँ, देखिए मैं लाइव फोटो क्लिक कर रहा हूँ, फोटो क्लिक हो गया। अब मैं परमिशन वगैरह मांगेंगे तो अलाउ कर दूंगा, ठीक है, जो भी परमिशन मांगे। अब यहाँ पे देखिए सेव का आइकन आ रहा है ना, डायरेक्टली यहाँ पे सेव पे क्लिक करिए, फोटो सेव हो रहा है और सीधे आपके कहाँ जा रहा है, देखिए गैलरी में जा रहा है। आपको लाइव में दिखाना चाहूँगा, मैं एल्बम में चलता हूँ, ठीक है, ऑल फोटो में चलता हूँ और देखिए मेरा फोटो बिल्कुल पहले पर आ चुका है, तीन बज के छियालीस मिनट, तीन बज के छियालीस मिनट। तो दोस्तों वीडियो प्यारी लग गई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके जाएगा, क्योंकि मैं आपके लिए मैं बहुत अच्छे अच्छे वीडियो लेकर आया करता हूँ। तो फिर मिलेंगे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रखिएगा। बाय बाय दोस्तों।